तो वेलकम, वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले यहाँ पे प्रश्न को पढ़ते हैं। उससे पहले आपसे छोटा सा एक रिक्वेस्ट है, चैनल में नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस तरह के वीडियोस को आगे भी यदि आपको देखना हो, उसका नोटिफिकेशन आपको मिले, इसके लिए आपको बेल आइकन को दबा लेना है। तो देखिए यहाँ पे क्वेश्चन है, जतरा भगत के बारे में आप क्या जानते हैं, संक्षेप में बताएं। संक्षेप मतलब शॉर्ट में बताना है कि ये जतरा भगत था कौन, जतरा भगत के बारे में बताना है। तो आइए उत्तर में देखते हैं कि ये जतरा भगत कौन था। देखिए यहाँ पे जतरा भगत उर्फ जतरा उरांव, यानी ये जो जतरा भगत था इसका एक और नाम था जतरा उरांव, ठीक है, इसका और नाम क्या था, जतरा उरांव। का जन्म सितंबर 1888, कब? सितंबर 1888, कब? सितंबर 1888 में झारखंड के गुमला जिला के विष्णुपुर थाना के चिंगरी नवाटोली गांव में हुआ था। स्पष्ट है, यहाँ बहुत सारा ऑब्जेक्टिव हल हो रहा है। जतरा भगत का एक और नाम क्या था? जतरा उरांव, और इसका जन्म हुआ था सितंबर 1888 ईस्वी में। झारखंड के कौन से जिले में हुआ था? गुमला जिले में। और थाना का नाम क्या था? विष्णुपुर थाना, और गांव का नाम था चिंगरी नया टोला, यहीं पे हुआ था। अब इसके बारे में क्या कहा गया है, देखिए, जब भारत गुलाम थे ना, जतरा भगत का जो है आंदोलन करने में बहुत बड़ा योगदान था अंग्रेजों के खिलाफ। ये भी अंग्रेजों के खिलाफ काफ़ी आंदोलन किए थे। तो देखिए 1912 से 14, यानी 1912 से 14, ये दो साल के बीच में उन्होंने, उन्होंने मतलब जतरा भगत ने ब्रिटिश राज, ब्रिटिश मतलब अंग्रेजों, अंग्रेजों का जो राज चल रहा था वो, और जमींदारों के खिलाफ, उनके विरुद्ध, जमींदारों और ब्रिटिश राज के विरुद्ध अहिंसक असहयोग आंदोलन छेड़ा। देखिए असहयोग आंदोलन का मतलब ये हुआ कि सरकार का सहयोग ना करना, यानी ब्रिटिश सरकार का सहयोग ना करना, वो जो भी नियम ला देंगे हम लोग पर, जो भी नियम बनाएंगे उसको ना मानना, टैक्स ना देना, यानी उसका सपोर्ट ना करना ही सहयोग आंदोलन होता है। अब यहाँ पे देखिएगा, जतरा भगत ने असहयोग आंदोलन छेड़ा और ये असहयोग आंदोलन क्या था? अहिंसक था। अहिंसक का मतलब इसमें कोई हिंसा नहीं हुआ था, शांतिपूर्वक ये आंदोलन हो रहा था। हिंसा का मतलब लड़ाई मार करना, हत्या करना, इस तरह को हिंसा बोलते हैं। ये अहिंसक था, मतलब इसमें शांतिपूर्वक हो रहा था ये आंदोलन। तो इस आंदोलन को किया था कौन? जतरा भगत ने। किसके किसके खिलाफ किया था? ब्रिटिश राज के खिलाफ और जमींदारों के खिलाफ। देखिए जब हम लोग गुलाम थे ब्रिटिश सरकार के, तो ब्रिटिश सरकार हम भारतवासियों के खिलाफ क्या कर रहे थे? अत्याचार कर रहे थे। कौन कर रहे थे? ब्रिटिश शासन। इसके साथ साथ भारत के जो जमींदार थे, भारत के जो जमींदार थे जिसके बाद बहुत सारा ज़मीन था, वो भी ब्रिटिश, वो भी भारत के लोगों के खिलाफ अत्याचार कर रहे थे। यानी जमींदार जो है वो अंग्रेजों से मिला हुआ था, ब्रिटिश राज से मिला हुआ था। इसलिए jatra bhagat ने ये जो असहयोग आंदोलन छेड़ा था, ये जमींदार और ब्रिटिश राज दोनों के खिलाफ छेड़ा था। और ये जो आंदोलन छेड़ा था असहयोग आंदोलन, इसमें इसने क्या किया था उसको आगे समझिए। और लगान, यानी जब हम ब्रिटिश सरकार के गुलाम थे तो हम अपने ज़मीनों को जो जोतते थे उसके बदले में इसे लगान देना पड़ता था, टैक्स देना पड़ता था। तो ज़मीन के बदले में जो टैक्स देते थे उसको बोलेंगे लगान। सरकारी टैक्स, सरकार को और भी टैक्स देते थे। आदि भरने तथा कूली के रूप में मजदूरी करने से मना कर दिया था। स्पष्ट है, jatra bhagat ने ओ हिंसक असहयोग आंदोलन के अंतर्गत ल-, लगान देना मना कर दिया कि हम ब्रिटिश सरकार को लगान नहीं देंगे, और सरकारी जो टैक्स है वो भी देने से मना कर दिया। और आगे बोला है कि कूली के रूप में मजदूरी करने, करने से मना कर दिया। कूली के रूप में समझिए, कूली का मतलब यहाँ पे गुलाम, कूली का मतलब यहाँ पे आप गुलाम समझिए। वैसे कूली का मतलब आपके, अ, सामानों को ढोने वाले को भी कूली बोलते हैं, तो कूली का मतलब यहाँ गुलाम भी होगा। यानी यदि मजदूरी देगा कोई तो उसका अपना सम्मान होना चाहिए, कूली के तरह काम नहीं करेगा, मतलब काम बहुत सारा और उसके बदले में रुपया कम मिलना, इसी को बोलेंगे कूली की तरह मजदूरी करना। तो इससे वो मना कर दिया। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।